आज राष्टिय मतदाता दिवस के मौके पर उत्राखंड में हरिद्वार के रूड़की में नमो नव मतदाता सम्मेलन आयोजित किया गया इस अफसर पर उत्राखंड की मुख्य मंत्री पुशकर सिंग धा में भी कारिक्रम में मौजूद रहे। इस दोरान कारिक्रम को संबोधित करते हुए सीम ने कहा कि राश्टी मत्तिदाता दिवस हमें लोकतांत्रिक मूल्यों और परमपरा को आगे बढ़ाने के लिए अपने आधिकारों और कर्तव्यों का बोध कराता है। हमें इसका प्रयोग पूरी जिम्मेदारी के साथ और निर्विक होकर करना चाहिए। सुपकाम नहीं देता हूं korusres को क्या जरूर आपके मन्में इस भाव आना चाहिए श्न दिवार्विधाता ही बलकि आप भाग्य विदाता हैं आप देश के भाके विदाता हैं आपके बोर्ड से निश्चित रूस से देश आगे बढ़ने वाला है क्योंकि देश को विक्सित बनाने का जो संकल्प हमारे प्रधान मंत्री जीने लिया है देश को दुनिया का सिर्मार बनाने का यानि भारत दुनिया के सबसे आगे चलेगा पूरी दुनिया भारत के पीछे चलेगी ऐसा संकल्प जो हमारे प्रधान मंत्री लिए उस संकल्प पूरा करने का माध्यम कोई बनेगा तो हमारे युवाही बनेगे हमारे नौजवान बनेगे हमारी युवासक्ति बनेगी देश के नौजवान अगर मद्दाता सुची में जो पंजीकरित नहीं हुए है तो उन्हें होना चाहिए आप सब को जरूर इसको द भी अवश्य करना चाहिए कई बार बहुत सारे हमारे नौजवान युवास जो पहली बार अपने मत का परियोग करने वाले होते हैं उनको लगता है कि इतने सारे लोग मत्दान करने गये हैं अगर मैं मत्दान नहीं करूंगी तो क्या हो जाएगा लेकिन आपको पता है एक एक बोर्ट की कितनी कीमत होती है एक बहुत बड़े आदमी की बोर्ट की किमत भी उतनी है जितनी एक सामान ने मिटती की है इसलिए कहते हैं कि लोग तंत्र में बोर्ट का सरवादी महत्त है और मैं तो चुनाओं के दिनों में हमेशा यह कहता रहा जब भी चुनाओं आता यह हर किसी को करना चाहिए युवापीडी आज हमारी जो बोट है उसके बोट के महत्तु को समझ चुकी है इसलिए मद्दान के परती हमारे युवाओं की जो जाग रुपता है वो धीरे धीरे बढ़ रही है और अभी आपने देखा जो चार राजियों के चुनाओं हुए उ जो बोटों का परसेंटेज था पहले बमुष्किल 50% मुष्किल से होता था इस बार 70% 70% 80% 80% तक बोटों का परसेंटेज बड़ा है इसके पीछे अगर सब किसी कोई सबसे बड़ा कारण है तो वह आप जैसे नौजवान युवाप मतादिकार करने वाले मताता है इसलिए बन गया है और बोटर फ्रिंडली बन गया है उसकी सारी सोथ सारी जो उसकी योदनाएं है अगर उसके केंद्र बिंदू पर कोई है तो हमारा मताम केंद्र में रहता है मताम केंद्र में सारी उसको सेंटल मानके उसको केंद्रिप मानके उसको काम किया जाता है कि कैसे अधि से काम चलने वाला नहीं है इसमें हम सब को भी अपनी भूमिकाーナ निश्चित रुप से संवली करनी होगी हमें आपको और हमारे युगावें को सकूल में कालेज में महावीतियलेंभ यूँ में संस्तानों में महलों में जंज और्मफ भीहां चला कर मतां का महल है मुद्ध का महल बनाए रखना चाहिए कुई हमारे प्रदान मंत्री का ये संकल्ब पूरा करनेके लिए उखे हाथों कо और अधिक मजबूत करने के लिए jushtback को कि आपकी भी भूमी का बराबर किया इस राश्ट को बनाने में हमारे भाई भी हमारी बहन भी हमारे बेटे भी हमारी बेटिया भी एक साथ सब तदम मिलाकर आगे बढ़ेंगे तो विक्सित भारत बनने से हमको पुरी सक्ति रोक नहीं सकती है